Hello everyone, welcome to my channel UPSC Aspirants. आज हम हमारा जो नाइन चैप्टर है the economic impact of British rule, उसका सेकंड पार्ट कवर करने जा रहे हैं। तो फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने देखा कि कैसे जितने भी आर्टिस्ट्स थे, ठीक है, जितने भी क्राफ्टमैन थे, उनका धंधा अंग्रेज़ों ने कैसे ख़राब कर दिया था, ठीक है। और जितने भी इंडस्ट्रीज़ थी, कॉटन मिल कॉटन मिल इंडस्ट्री हो गई, और उनके अंदर इनका क्या क्या हाथ रहा है उनको बर्बाद करने में। तो आज के चैप्टर में उससे आगे हम पढ़ने वाले हैं कि भाई जितने भी नए लैंडलॉर्ड थे उन्होंने पुराने ज़मींदार के साथ में कैसे उनकी उनका धंधा ख़राब कर दिया था और लोगों की ज़िंदगी बेहाल बना दी थी। चलो स्टार्ट करते हैं। रुइंस ऑफ ओल्ड ज़मींदारी या फिर ruins of old zamindars and rise of new landlordism. तो इसमें क्या कहा गया है ना कि जो भी पुराने ज़मींदार थे ना, उनका क्या कैसा ट्रेंड रहा है कि उनका स्वभाव कैसा था। पुराने ज़मींदार हमेशा लोगों पे ऐसे ज़बरदस्ती नहीं ढाते थे किसी भी तरह की, ठीक है। वो लोगों के साथ मिल के रहते थे और ना कोई ज़बरदस्ती उनसे कर वसूलते थे, मतलब उनका शोषण नहीं करते थे। लेकिन जितने भी नए लैंडलॉर्ड आए बाद में, उन्होंने ज़िंदगी बर्बाद करके रख दी लोगों की। The permanent settlement of 1793 also had a similar effect in the beginning. 1793 की जो परमानेंट सेटलमेंट थी उसका इफेक्ट भी कुछ ऐसा ही रहा था। स्टार्टिंग में लोगों के ऊपर टैक्स का बर्डन काफ़ी ज़्यादा होने लग गया था, ठीक है। The heaviness of land revenue, the government claimed ten eleventh of the rental and the rigid law of collection under which zamindari estate were ruthlessly sold in case of delay in payment of revenue worked havoc for the first few year. इसके अंदर बताया गया है कि जो भी ये ज़मींदारी का सिस्टम था परमानेंट सेटलमेंट का, ये इसमें एक दाम फिक्स कर दिया जाता था कि आपको इतना टैक्स देना पड़ेगा, और उसमें वो हिस्सा कितना होता था ना, लगभग ग्यारह हिस्सों में से दसवां हिस्सा सरकार ले जाती थी, बचता था एक पार्ट जो कि जितने भी किसान और ज़मींदार हैं उनके बीच में डिवाइड होता था। और अगर ज़मींदार इस जो ये टैक्स था इसको नहीं पे कर पाते थे तो उनकी ज़मीनों को क्या है ना, बहुत बुरी तरह से बेच दिया जाता था। मतलब अगर ये नहीं चाहते थे फिर भी इनको कोई ऑप्शन नहीं दिया जाता और जो भी ज़्यादा बोली लगाता उनको बेच देते। Many of the great zamindar of Bengal were utterly ruined and were forced to sell their zamindari rights. By 1815, nearly half of the landed property of Bengal had been transferred from old zamindars who had resided in the villages, who had tradition of showing some consideration to tenants, to merchants and to other money land classes, who usually lived in the town and who were quite ruthless in collecting to the past by what was due from the tenant irrespective of difficult circumstances. तो इसके अंदर क्या बोला गया है कि जी अगर ज़मींदार पर वाले मतलब अगर ज़मींदार टैक्स नहीं दे पाते थे तो उनकी ज़मीनों को बेच दिया जाता था। ऐसे ऐसे करते हैं ना, जो पुराने ज़मींदार थे उनके जितने भी ज़मींदारी राइट्स थे, उनकी जितनी भी ज़मीन थी वो उनके हाथ से चली गई, ठीक है। और 1815 तक आते आते जो बंगाल की आधी जो ज़मीन है पुराने ज़मींदारों से लेके नए ज़मींदारों को दे दी गई, ठीक है। जो ये नए लैंडलॉर्ड थे इनको दे दी गई। और ये पुराने लोगों की तरह नहीं थे, क्योंकि देखो जो पुराने ज़मींदार थे वो गांव में रहते थे लंबे समय तक, उनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन होती थी और वो फिर उस ज़मीन को वहाँ के जो गरीब किसान उनको बांट देते कि भाई आप इस पे खेती करो और मेरे को इतना हिस्सा चाहिएगा। और अगर कई बार अगर मान लो किसी कारण से मान किसी या मान लो कि फ्लड आ गई, बाढ़ आ गई या अकाल पड़ गया, सूखा पड़ गया, उसकी वजह से ज़मीन अगर उपजाऊ नहीं हो पाती या प्रोडक्शन नहीं हो पाता था उसमें, तो वो उनसे कुछ ज़्यादा लेते नहीं थे, ठीक है। तो मतलब एक दया की तरह से देखा जाए तो वो अच्छे से चीज़ों को समझते थे, सिचुएशन को समझते थे और धक्के से जो गरीब किसान है उनसे लगान वगैरह कर वगैरह नहीं वसूलते थे। बट ऐसा हुआ नहीं, जो नए जो लैंडलॉर्ड आए थे, जो नए ज़मींदार आए थे, वो इस मामले के अंदर बहुत ही ख़राब थे। उनको कोई मतलब नहीं था। अगर मान लो कि अगर अकाल पड़ गया या फिर बाढ़ आ गई, उनको इस चीज़ से मतलब नहीं था, उनको अपना हिस्सा चाहिए तो चाहिए। वो बहुत बुरी तरीके से जो किसान थे उनसे पैसा वसूलते थे। The permanent settlement in North Madras and the temporary zamindari system settlement in Uttar Pradesh was equally harsh on local zamindar. Starting में जो परमानेंट सेटलमेंट है वो तीन प्रेसिडेंसी के अंदर लागू किया गया था, है ना, मद्रास, बंगाल और कोलकाता के अंदर, ठीक है। और जो उसके बाद में जो टेम्परेरी सेटलमेंट था जिसके अंदर एक फिक्स टाइम के लिए एक अमाउंट सेट कर दिया जाता था, इसको बाद में टाइम टू टाइम चेंज करते रहते थे, जो कि चलता था कहाँ पे, उत्तर प्रदेश और बिहार के अंदर। उसके अंदर भी सेम सिचुएशन थी, कुछ अलग नहीं था, बिल्कुल same to same ditto condition थी जो परमानेंट सेटलमेंट में थी, वैसे ही लोगों का शोषण होता था। But the condition of zamindar soon improved. In order to enable the zamindars to pay land revenue in time, the authority increased their power over the tenants by ex extinguishing the traditional right of the tenants. The zamindar now said to put up push up the rents to the utmost limit. Consequently, they rapidly grow in prosperity. इसके अंदर क्या बताया गया है ना कि भाई अंग्रेज़ों ने ज़मींदार के राइट बढ़ा दिए, उनको पावर दे दी, क्योंकि ज़मींदारों को पैसा निकलवाना होता था किन से, गरीब किसानों से। अगर इनके पास पावर नहीं होगी तो इनको कोई भाव नहीं देगा। तो ज़मींदारों को इन्होंने पावर दे दी। और पावर क्या थी, अगर कोई आ, आपको कर ना वसूल कर पाए तो आप उसकी ज़मीन ले लो, ठीक है। और ऐसे करके जो ज़मींदार थे वो बहुत बुरी तरह से लोगों से रेंट निकालने लग गए, है ना। और एक चीज़ ये भी थी कि भाई गवर्नमेंट ने एक फ़िक्स अमाउंट कर दिया था कि इतना हमको चाहिए चाहिए, उसके ऊपर जितना भी सरप्लस होगा, जो भी प्रॉफिट होगा वो आप रखो, हमको ज़रूरत नहीं, हमको हमारा हिस्सा मिल गया, उसके बाद जितना भी बचेगा वो आपका होगा। तो इस करके ज़मींदार और प्रेशर डालने लग गए किन पे, गरीब किसानों पे, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इन चीज़ों का फ़ायदा उठा सकें। और जो ये जितने भी चीज़ें इन्होंने इनको पावर दी थी अंग्रेज़ों ने, इससे ज़मींदारों का काफ़ी फ़ायदा होने लग गया, बहुत मालामाल हो गए ये पैसे, बहुत ज़्यादा पैसे इनके बनने लग गए थे, जिस वजह से ये किसका फेवर करते थे, अंग्रेज़ों का, कि हाँ भाई अंग्रेज़ों का रूल इंडिया में रहना चाहिए, ये रहेंगे तो हम भी अमीर होएंगे। और इसी चीज़ ने सबसे बड़ा रोल प्ले किया था किसके अंदर, जो सन अठारह सौ सत्तावन एटीन फिफ्टी सेवन का जो रिवोल्ट हुआ था उसको रोकने में, ठीक है, क्योंकि ये लोगों के खिलाफ खड़े हो गए कि नहीं भाई अंग्रेज़ सही हैं, हम उनका साथ देंगे। और कुछ जो कुछ राजा थे, रूलर्स थे, उन्होंने भी अंग्रेज़ों का साथ दिया ये सोच के कि अंग्रेज़ उनकी जो छीनी हुई ज़मीन थी वो वापस कर देंगे, और बाद में ऐसा हुआ भी। Stagnation and deterioration of agriculture, तो जो एग्रीकल्चर था उस टाइम का वो बिल्कुल एक थमा हुआ था, उसके अंदर कोई किसी भी प्रकार का इंक्रीजमेंट नहीं था, कोई प्रोडक्शन में इंक्रीज नहीं हो रहा था, मतलब एक तरह से देखा जाए तो बिल्कुल पिछड़ा हुआ था और वो बर्बाद होता जा रहा था। As a result of overcrowding in agriculture, excessive land revenue demands, growth of landlordism, increase indebtedness and the growing impoverishment of cultivators, the Indian agriculture began to stagnate and even deteriorates, resulting in extremely low yield per acre. तो इसके अंदर बोला गया है कि देखो अंग्रेज़ों ने लोगों के धंधे तो चौपट कर ही दिए थे, ठीक है, जो आर्टिस्ट थे, जो क्राफ्टमैन थे, सबके धंधे ख़राब कर दिए। अब उनके पास कुछ करने को बचा नहीं, क्योंकि जो वो काम करते थे उसमें अंग्रेज़ अपने मनमाने दाम से उनसे चीज़ें खरीदते थे, भले ही उनको लॉस हो, और जो चीज़ उनको चाहिए थी वो उनको महंगे दामों पे बेचते थे। तो दोनों तरफ से जितने भी आर्टिस्ट थे उनकी उनका नुकसान ही था। तो इसलिए उन्होंने जो अपने उनके पैतृक धंधे हैं, जिन चीज़ों में वो एक्सपर्ट थे सालों से पीढ़ियों से, वो उन्होंने छोड़ दिए। और उसके बाद उनके पास क्या धंधा बचता है, एक ही धंधा बचता है, वो है एग्रीकल्चर, खेती करना, है ना। तो इस वजह से जो खेती जो खेत थे ना वहाँ पे लोग ज़्यादा बढ़ने लग गए। अब मान लो कि किसी खेत में चार जनों की ज़रूरत है, अब वहाँ पे दस जने फालतू बैठे थे कि चलो हम हमारे पास कोई काम नहीं है, हम भी कर देंगे। मतलब प्रोडक्शन आपकी उतनी होनी है, ज़रूरी नहीं उतनी हो भी, लेकिन काम करने वाले ज़्यादा हो गए तो खेती बाड़ी पे काफ़ी बर्डन बढ़ने लग गया, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ने लग गया, जिसकी वजह से जो पैदावार थी वो काफ़ी घटने लग गई। 1901 से उन्नीस सौ उनतालीस, nineteen zero one to nineteen thirty nine से के बीच में 14% की गिरावट आई खेती जो फसल की पैदावार के अंदर, ठीक है, 14% की कमी आई। In England and other European countries the rich landlords often invested capital in the land to increase its productivity with a view to sharing it increased income. क्या है ना, इंग्लैंड और यूरोप के जो कंट्रीज़ थी वहाँ पे जो लैंडलॉर्ड्स थे, ठीक है, जो ज़मींदार थे खेती करने वाले, वो अपना ज़्यादातर पैसा किसमें ऐशो आराम में नहीं लगाते थे, वो अपना पैसा लगाते थे खेती को सुधारने के लिए। अलग अलग चीज़ों का यूज़ करते थे, जैसे कि खाद हो गई है ना, डीएपी वगैरह होगी, इस टाइप की चीज़ों का, और <clears throat> खेती के लिए ट्रैक्टर्स वगैरह, इन चीज़ों में उनका ज़्यादा ध्यान था मशीन की तरफ, ताकि वो जल्दी से काम करें, अच्छे से काम करें और उनकी पैदावार ज़्यादा हो। लेकिन इंडिया के अंदर जो लैंडलॉर्ड थे, चाहे वो पुराने हों या नए हों, ठीक है, उन्होंने कुछ भी ऐसा नहीं किया। वो सिर्फ और सिर्फ उनका मतलब क्या था कि हमको रेंट दो हमारी धरती का, हमको मतलब नहीं है, आ, इसके अंदर पैसा हम नहीं लगाएंगे, आपको खुद जो करना है करते रहो। ना ही उस टाइम पे इतने अच्छे बीज थे यहाँ पे, कुछ थोड़ी सी धरती थी, करीबन एक वन पॉइंट नाइन परसेंट जो लैंड थी ना, वहीं पे जो हाइब्रिड सीड थे, जो अच्छी अच्छी किस्म के सीड थे, बीज थे, वो बोए जाते थे। The government could have helped in improving and modernizing agriculture, but the government refused to recognize any such responsibility. मतलब कि गवर्नमेंट कुछ कर तो सकती थी इसमें, कर तो क्या बहुत कुछ कर सकती थी, इसको मॉडर्नाइज भी कर सकती थी, मशीनें ला सकती थी, लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ किया नहीं, ठीक है। और वो क्यों ही करेगी, उनको तो सिर्फ हर जगह से पैसा मिल रहा था, ठीक है, बेशुमार पैसा मिल रहा था, तो उनका ज़्यादा ध्यान था ही नहीं। एक एक characteristic of the financial system of British India was that while the main burden of taxation fell on the shoulders of peasant, the government spent only a very small part of it on him. इसमें क्या कहा गया है ना, देखो वही बात है, अंग्रेज़ों को फाइनेंशियली बहुत स्ट्रॉन्ग थे, पैसा मिल ही रहा था, ठीक है, उनको क्या पता था कि भाई कैसे जो गरीब किसान है उसको उनको अदा करते हो, पैसे कैसे पे करते हैं। अगर इनको पैसे नहीं मिलेंगे, उसकी ज़मीन बेच देंगे तो इनका तो वैसे भी फ़ायदा है, तो ये क्यों एक बार के लिए उसमें ज़मीन में क्यों इन्वेस्ट करेंगे, है ना। तो ये इतने लालची थे।
While the government of India has spent by 1905 over 360 crore of rupees on the railway, which was demanded by British business interests, it spent in the same period less than 50 crore of irrigation, which would have benefited millions of Indian cultivators. में कहा गया है कि 1905 के अंदर, है ना, 1905 के अंदर सरकार ने, जो अंग्रेजी सरकार थी, उसने रेलवे के ऊपर कितने पैसे खर्च करे, 360 करोड़। और वो क्यों खर्च करे, क्योंकि किन की डिमांड थी, जो ब्रिटेन के जितने भी बिजनेसमैन है ना, वो उनकी डिमांड थी कि भाई आप रेलवे को फैलाओ भारत के अंदर, ठीक है, सेंट्रल पार्ट तक लेके जाओ, मध्य भारत तक लेके जाओ, ताकि हम वहाँ पे अपना सामान पहुँचा सके और वहाँ के लोगों से भी पैसा बना सके। ये सीन था। अगर ये उस टाइम पे 50 करोड़ रुपए भी अगर इरिगेशन पे खर्च कर देते ना कि भाई पानी अच्छे से पहुँच जाए खेतों में, तो उससे लाखों करोड़ लोगों की मदद हो सकती थी। बट ये कहाँ करने वाले थे, इनको सिर्फ अपना फ़ायदा देखना था, इंग्लैंड का फ़ायदा, ब्रिटेन का फ़ायदा देखना था। Even so irrigation was the only field in which government took some steps. इनका सिर्फ और सिर्फ अगर इन्होंने कुछ थोड़ी बहुत मदद की थी वो बस इरिगेशन में ही कर रही थी। What was worse was the even ordinary implements were centuries old. For example in 1951, 1951 में there was only nine lakh thirty thousand iron plough in use, ठीक है, while wooden plough number thirty one point eight million. तो इसके अंदर क्या कहा गया ना कि उन्नीस सौ इक्यावन जो जितने भी हमारे जो इक्विपमेंट थे, जिनसे हम जो भी साधन थे जिनके द्वारा हम खेती करते थे, वो पुराने ज़माने से ही वही चलते आ रहे थे। हमने उनके अंदर कोई बदलाव नहीं किया था, ना ही सरकार ने इसमें कोई मदद की। 1951 तक 9,30,000 ही लोहे के प्लाव थे जो धरती को फाड़ते हैं ना, और पीछे से भी लोग बीज डालते रहते थे। तो सिर्फ 9,30,000 लोहे के प्लावों का यूज़ हो रहा था। और जबकि बात करें धर जो लकड़ी के थे वो थे कितने, तीन करोड़ अट्ठारह लाख, ठीक है, तीन करोड़ अट्ठारह लाख लकड़ी के थे। लोहे के ऐसे थे ना, उनकी जो नोक है वो पैनी होती थी, तो वो नीचे धर नीचे को धरती को नीचे तक फाड़ के रखते थे, ठीक है, जिससे जो नीचे का जो उपजाऊपन है ना वो निकल के आता था। लेकिन लकड़ी के क्या है ना, आगे से पहने नहीं रहते थे, कुछ टाइम के बाद में वो आगे से उनकी जो सरफेस होती है वो चौड़ी होने स्टार्ट हो जाती, पहने नहीं रहती, तो उसका काफ़ी नुकसान रहता था। और जो लोग थे जो उनको इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स वगैरह का तो पता ही नहीं था उस टाइम के, बहुत कम लोग थे, जो अमीर लोग थे वही बहुत जानते थे कि भाई ऐसे डीएपी वगैरह ऐसी खाद वगैरह भी होती है। लेकिन जो लास्ट पार्ट था ना, लोग जो किसान थे वो गरीब थे, वो इतना अफोर्ड भी नहीं कर सकते थे, इसलिए वो किस पे रहते थे, गाय की का गोबर हो गया, भैंस का गोबर हो गया है ना, और गाय की जो हड्डियाँ होगी, क्योंकि उनमें कैल्शियम होता है, तो उन्हीं को डालते थे। 1922 से 23 के बीच में, जैसे कि मैं पहले बताया था ना कि एक पॉइंट वन पॉइंट नाइन परसेंट जो एक पॉइंट नौ प्रतिशत जो धरती है जहाँ पे खेती होती है, वही वहीं पे जो अच्छी किस्म के बीज यूज़ किए गए थे, ठीक है, जो कि 1938 से उनतालीस तक आते आते 11% हो गई थी, 11% हो गई थी। Furthermore agriculture education was completely neglected. उस टाइम पे एग्रीकल्चर एजुकेशन का तो कुछ नाम वाम था ही नहीं, लोगों को पता नहीं था खेती बाड़ी के बारे में भी कोई पढ़ाई होती है। उन्नीस सौ उनतालीस तक केवल छः एग्रीकल्चर कॉलेज थे, जिनके अंदर कितने स्टूडेंट थे, 1306, ठीक है। और उनमें से कोई भी जो कॉलेज था वो बंगाल में भी नहीं था, बिहार में भी नहीं था, उड़ीसा में भी नहीं था, ना ही सिंध में था। ये सबसे बड़ा एरिया था जहाँ पे खेती होती थी और जहाँ पे अकाल पड़े हैं। अगर हम बात करें कि अगर एग्रीकल्चर कॉलेज की कहीं सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी तो बंगाल, बिहार, ये तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी कि यहाँ पे लाखों में लोग मरे हैं। Nor could peasant make improvement through self study और there was hardly any spread of primary education और even literacy in the rural areas. तो क्या कहा गया ना कि जो गरीब किसान थे, है ना, वो अपने खुद से पढ़ के भी इतना कुछ हासिल नहीं कर सकते थे, क्योंकि गाँव वगैरह के अंदर जो एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन, ठीक है, पाँचवीं तक की क्लास भी लोग नहीं जाते थे, उनको पता ही नहीं था पढ़ना लिखना, वो नहीं पढ़ पाते थे, ठीक है। लिटरेसी रेट वहाँ का बहुत ही ख़राब था, कोई कुछ नहीं था, कोई नहीं पढ़ाता था। अब बात करते हैं development of modern industry. Modern industry का जो डेवलपमेंट हुआ, कैसे हुआ, किसने किया और कितना किया, क्या क्या प्रॉब्लम आई, क्या क्या समस्याएं हैं, सबके बारे में बात करते हैं। The machine age in India began when cotton textile, jute and coal mining industry were started in 1850। ठीक है, जो मशीन एज है इंडिया के अंदर कब स्टार्ट हुई, मशीनों का आविष्कार इंडिया के अंदर या फिर मशीनों का यूज़ इंडिया के अंदर कब से स्टार्ट होना स्टार्ट हो, मतलब लागू हुआ, वो था 1850 के अंदर, जब पहली मिल भारत के अंदर लगाई गई वो थी बॉम्बे के अंदर। किसके द्वारा? ये है कावोस्की नाना बॉय। कावोस्की नाना बॉय के द्वारा पहली मिल लगाई गई 1853 में। किस चीज़ की थी ये? ये टेक्सटाइल मिल थी, कपड़ों की मिल, ठीक है। और फिर पहली jute mill, first jute mill, ठीक है, ये कहाँ पे लगाई गई? बंगाल के अंदर, रिसरा बंगाल के अंदर 1855 में। ये इंडस्ट्री बहुत धीरे धीरे ग्रो हो रही थी क्योंकि इंडिया के अंदर इतना कैपिटल तो था नहीं और इतना मॉडर्नाइजेशन भी नहीं था, तो इनको बहुत टाइम लगा एक्सपेंड होने में, बढ़ने में। अठारह सौ उन्यासी तक छप्पन को टेक्सटाइल मिल थी जहाँ पे तिरालीस हज़ार लोग काम करते थे, और बयासी में जो जूट मिल थी ना वो बीस बढ़ गई, बीस हो गई उनकी संख्या, और वहाँ पे बीस हज़ार लोग काम करते थे। 1905 तक आते आते छप्पन से दो सौ छः कॉटन टेक्सटाइल मिल हो गई। एक लाख मतलब करीबन दो लाख लोग वहाँ पे नौकरी करते हैं, एक लाख छियानवे हज़ार। और 1901 में जो जूट की मिल थी वो छत्तीस हज़ार हो गई, ठीक है। और वहाँ पे कितने लोग काम करते थे, एक लाख पंद्रह हज़ार। और जो कोल माइनिंग थी ना, कोयले की खदानें, वहाँ पे कितने लोग काम करते थे, एक लाख से एक लाख के अराउंड 1906 में। और जो सीमेंट, पेपर, मैच, शुगर, ठीक है, ग्लास, इन चीज़ों की जो कंपनियाँ थी, इंडस्ट्री थी, वो डेवलप कब से स्टार्ट होना स्टार्ट हुई, 1930 से, ठीक है। और जो लेकिन इनकी जो ग्रोथ है ना वो वो भी स्टार्टिंग में काफ़ी धीमी रही। और जितनी भी इंडस्ट्री रही हैं ये लगभग किन के द्वारा कंट्रोल की है, ब्रिटिशर्स कैपिटल, मतलब ब्रिटिश कैपिटल से। आई I mean mean कि जो अंग्रेज़ बिजनेसमैन थे ना वही आके इनको यहाँ पे लगाने लगे। और ऐसा क्यों लगाने लगे भाई, अपने देश में क्यों नहीं लगा रहे थे, इंडिया में ही क्यों लगा रहे हैं आके, है ना। क्योंकि यहाँ के जो लोग हैं वो यहाँ जो मजदूरी थी यहाँ पे वो काफ़ी सस्ती थी, ऊपर से रॉ मटेरियल भी यहीं पे अवेलेबल था, क्योंकि हम बहुत खेती करते थे पहले। ये अंग्रेज़ यहाँ से रॉ मटेरियल जैसे कि कॉटन हो गया, इन चीज़ों को यहाँ से ख़रीदते, फिर ब्रिटेन पहुँचाते। अब इनको वो नहीं करना पड़ेगा, और वहीं से वो कपड़ा बना के यहाँ पे बेचते थे, वो भी नहीं करना पड़ेगा। फैक्ट्री भी यही लगाएंगे, यहीं से ख़रीदेंगे सस्ते में और यहीं पे बेचेंगे महंगे में, ठीक है। और साथ ही जैसे कि भारत के वेस्ट में क्या है, मतलब अफ़गानिस्तान है ना, तो ये वहाँ पे भी चीज़ों को बेचते थे, ठीक है। सेंट्रल एशिया में भी इनका रुतबा था, तो यहाँ से वो इजीली जा सकते थे। उधर ईस्ट के अंदर बर्मा पे इन्होंने कब्जा किया था, जहाँ की जहाँ की टिम्बर जो लकड़ी है उस पर इनकी काफ़ी नज़र थी, तो उधर भी इनको काफ़ी फ़ायदा हुआ चीज़ों को बेचने में, ठीक है। ये लिख रखा है India and its neighbour market provide a readymade market. जो इंडिया है और उसके जो जितने भी पड़ोसी राज्य पड़ोसी देश हैं वो इनके लिए एक मार्केट का काम करने लग गए। Only in cotton textile India did in textile industry did Indians have a large share from the beginning, and in 1930 sugar industry was developed by Indians. Indian capitalist also had to struggle from the beginning against the power of British managing agency and British banks. तो इसमें क्या कहा गया है ना, स्टार्टिंग से ही इंडियंस का कुछ हिस्सा रहा है, काफ़ी मतलब ज़्यादा हिस्सा रहा है किसमें, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, क्योंकि हम बादशाह थे कपड़ों के, ठीक है। हमारे यहाँ का जो सिल्क है, ठीक है, वो पूरे वर्ल्ड में फेमस था।
है ना। इन यहाँ से बेस्ट, यहाँ के जो रंगीन कपड़े थे उससे बेस्ट आपको कहीं भी कुछ भी नहीं मिल सकता था। तो इसके अंदर हमारा सबसे बड़ा स्टार्टिंग से ही शेयर रहा है, सबसे बड़ा हिस्सा रहा है। और जो शुगर इंडस्ट्री है वो भी किसके द्वारा डेवलप की गई, इंडिया में इंडियंस के द्वारा। लेकिन प्रॉब्लम ये थी ना, जो इंडियन बिजनेसमैन थे उनको पैसे की तंगी रहती थी, और उस टाइम पे जो भी बैंक्स थे, जो भी एजेंसियाँ थी, वो कौन मैनेज कर रहा था, कौन चला रहा था, अंग्रेज़ थे, क्योंकि हमारा खुद का कोई बैंक नहीं था उस टाइम तक। 1937 में हमारा पहला बैंक आया था, तो उसका जो नाम है आप प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। Indian had Indians also find it difficult to get credit from the bank, most of which were dominated by British financiers. Even when they could get loan, they had to pay high interest rate, while foreigners could borrow on much easier terms. अब यहाँ पे क्या कहा गया है ना, वही कि भाई अंग्रेज इंडियंस को बड़ी मुश्किल से पैसा मिलता था, और अगर मिल भी जाता था तो उसका जो ब्याज होता था वो बहुत ही ज़्यादा होता था, कि मतलब इतना आप कंपनी से प्रॉफिट नहीं कमा पाते थे जितना आप बैंक का ब्याज भरते रहते, ठीक है। उससे फिर वैसे ही धंधा चौपट हो जाता है, कि स्टार्टिंग में कंपनी को चलाते हो तो एकदम से नहीं बढ़ती है, धीरे धीरे समय लगता है उसको, लेकिन जो इंटरेस्ट है ना ये तो भाई बढ़ता ही जाएगा, बहुत जल्दी बढ़ता है, ठीक है। तो इस इस चीज़ से, समस्या से को ख़त्म करने के लिए ना इंडियंस ने अपना बैंक बना लिया 1937 के अंदर, ठीक है। तो उस टाइम पे जो 1937 में भारत का बैंक बनते ही जितने भी इंडियंस थे उन्होंने अंग्रेज़ों के जो डिपॉजिट थे, मतलब अंग्रेज़ों के बैंक में इनके जितने भी पैसे थे उनको निकाला और अपने बैंक में डालना स्टार्ट कर दिया। और जैसे ही जैसे ये पैसा डालने लगे तो अंग्रेजी जो बैंक थे उनके अंदर सत्तावन परसेंट की कमी आ गई पैसे की, ठीक है। इतना पैसा हमने निकाल लिया था अपना, समझ रहे हो। 57% जो एक्चुअल अमाउंट था वो इंडियंस का था उनके बैंक के अंदर। The railway policy of government also discriminate against the Indian enterprises. Railway freight rate encouraged foreign imports at the cost of trade in domestic products. It was more difficult and costlier to distribute Indian goods rather than distribute imported goods. अब क्या कहा गया है कि जो रेलवे थी, रेलवे किसने बनाई, अंग्रेज़ों ने, ठीक है। और उसको बनाने का फ़ायदा क्या मकसद था कि भाई अपनी आर्मी और अपने सामान को इंडिया के बिल्कुल सेंटर तक ले जा सकें। अब रेलवे का ज़रूरत तो हमको भी पड़नी थी, क्योंकि सामान तो हमें भी पहुंचाना था, ठीक है, इंडस्ट्री हमारी भी थी। जब हम उन चीज़ों को पहुंचाने की कोशिश करते या तो ये हमको अलाउ नहीं करते, और अगर इनसे लड़ झगड़ के कुछ भी करके अगर हम ले भी लेते परमिशन तो ये क्या करते, फिर उस पर हाई इंपोर्ट ड्यूटी लगाते, ठीक है, सॉरी हाई इंपोर्ट कह रहा हूँ, उन पे ज़्यादा टैक्स लगाते, उनसे ज़्यादा पैसा लेते। भेदभाव होगा। अंग्रेज़ों को सेम सामान कम सस्ते दामों पे जाता और हमारा जो सामान था वो शायद 3 से 4 गुना ज़्यादा रेट पे जाता। तो अगर देखा जाए तो हम यहाँ पे अपना सामान बनाते हैं, फिर उसको रेलवे के द्वारा बेचने जाते हैं, वो हमको ज़्यादा महंगा पड़ता था अगर हम अंग्रेज़ों का ही बना बनाया सामान अगर उसी रेलवे से जाके बेचने लगे तो उससे, क्योंकि उनका।
लोग जो अंग्रेज़ थे वो काफ़ी इस चीज़ में भेदभाव करते थे। और another serious weakness of Indian industry industrial effort was the almost complete absence of heavy and capital good industry, without which there can be no rapid and independent development of industries. अब क्या है ना कि जो हैवी इंडस्ट्री थी, जैसे कि स्टील की होगी, आयरन की होगी, है ना, जो मेटल्स की इंडस्ट्री थी वो इंडियंस के पास थी नहीं, ठीक है, इंडियंस की कोई ऐसी इंडस्ट्री थी नहीं, और उसके बिना कोई भी जितने भी आप कुछ भी इंडस्ट्रियाँ लगा लो वो इंडिपेंडेंट नहीं रह सकती, क्योंकि आपके पास रॉ मटेरियल ही नहीं है इंडस्ट्री को लगाने का, ठीक है। तो इसमें भी इंडियंस काफ़ी पीछे थे। जो पहली इंडिया के इंडिया के अंदर स्टील लगी थी 1913 के अंदर लगी थी steel factory. Thus Indian lack basic industry such as steel, metallurgy, machine, chemical, oil, ठीक है, मशीन बनाने की, केमिकल्स बनाने की, स्टील बनाने की, ऐसी में इंडस्ट्री जो मेन मेन इंडस्ट्री इंडिया इनके अंदर काफ़ी पीछे था, ठीक है। और ना ही भारत के पास ऐसा कुछ था कि जिससे हम बिजली उत्पादन कर सके, इलेक्ट्रिक पावर जनरेट कर सके, उसका डेवलपमेंट कर सके। Apart from machine based industry, nineteen century also witness the growth of plantation industry such as indigo, tea, coffee. They were almost exclusive Europeans in ownership. तो यहाँ पे क्या कहा गया ना, मशीन मशीनी युग, जो मशीन की जो इंडस्ट्री थी उसके अलावा भी 19वीं सदी में एक चीज़ की काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हो रही थी, वो था इंडिगो प्लांटेशन, है ना। इस चीज़ के बारे में हमने काफ़ी पढ़ा है, नील विद्रोह, ठीक है, इंडिगो रिवोल्ट। तो इसके बारे में हम वैसे डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं। तो इंडिगो की नील की खेती होती थी, क्यों होती थी? नील नील है ना कपड़ों में यूज़ होता था डाई के लिए, ठीक है, उनको रंगने के लिए, और इसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी इंग्लैंड के अंदर। और नील की एक कमी थी ना कि नील जहाँ पे भी बोया जाएगा, एक तो उसको अच्छी ज़मीन चाहिए, और एक बार आपने उसको उस ज़मीन पे उगा दिया, बो दिया, ठीक है, तो वो उसकी जितनी भी उर्वरक शक्ति है ना, जितने भी उसके अंदर मिनरल्स वगैरह धरती के सब सब निकाल लेता है, उस पूरा चूस देता है। फिर उस धरती पे आप कुछ नहीं उपजा सकते, अगर कुछ उपजाओगे ना तो कुछ भी नहीं होगा, बंजर बन जाएगी वो ज़मीन। और अंग्रेज़ लोगों को फोर्स करते थे उस टाइम पे कि आपको नील की खेती करनी पड़ेगी सबसे अच्छी ज़मीन पे, ठीक है। उन उनसे पहले कॉन्ट्रैक्ट साइन करा लेते थे कुछ पैसे दे के लालच में, और एक बार आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया तो आपको अपनी अच्छी से अच्छी ज़मीन पे नील की खेती करनी पड़ेगी, और आपने एडवांस उठाया है तो उनके मनमाने दाम पे आप उसको बेचते थे, भले ही आपको नुकसान हो। तो एक तो उसकी ज़मीन की जो शक्ति थी, वो ज़मीन का उपजाऊपन था वो ख़त्म हो जाता, ऊपर से उसको कोई प्रॉफिट भी नहीं होता, तो दोनों तरफ से किसान मरता ही मरता था। और इसके इस जो नील की खेती है इस पे भी किन का हक था, मतलब कौन बैठे थे इसके ऊपर, यूरोपियंस अंग्रेज़ बैठे थे। चाय के बागानों पे भी अंग्रेज़ थे, कॉफ़ी के बागान भी अंग्रेज़ ही संभालते थे। इन्हीं का मोस्टली ये रहता था, इंडियंस इसके अंदर नहीं थे और ना ही इनको अलाउ करते थे, क्योंकि ये सबसे बड़ा ट्रेड था। चाय पूरे वर्ल्ड में पी जाती थी, काफ़ी लोग दीवाने थे। कॉफ़ी भी, कॉफ़ी पूरे वर्ल्ड के अंदर, कॉफ़ी का तो पूछो ही मत, ठीक है। और ये अंग्रेज़ों का था तो सीधी सी बात है, इनको जो यूरोपियन जो बिजनेसमैन थे या फिर इंडस्ट्रियलिस्ट थे, कुछ भी मान लो इनको, जो इसके अंदर बागान वगैरह लगाते थे, है ना, इनको काफ़ी पावर दे रखी थी अंग्रेज़ों ने कि भाई अगर अगर कोई इनका कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेता था ना कोई मज़दूर, तो वो काम को नहीं छोड़ सकता था। अगर वो छोड़ेगा तो इनके पास उसको अरेस्ट करने तक की भी पावर थी। तो वो बहुत बुरी तरह से इनका शोषण करते थे। और जो नील जो नील की खेती थी, जो लोगों के साथ उसके आ, नील की खेती करते टाइम जो जितना भी शोषण होता था उनका, है ना, उनकी ज़मीन के साथ में, उनके साथ में, उन उनके साथ जो बुरा बर्ताव होता था, जो भी उनको प्रॉब्लम्स आई ना, उसको दर्शाया गया है एक प्ले के अंदर, एक नाटक के अंदर, जिसका नाम था नील दर्पण, जो कि 1860 में स्टार्ट हुआ था। किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? जो बंगाली राइटर हैं, सॉरी बंगाली राइटर हैं, ठीक है, लेखक हैं ये बंगाली, दीनबंधु मित्रा, इनके द्वारा इसको चालू किया गया था, शुरू किया गया था 1860 के अंदर। क्या नाम था? नील दर्पण। इसके बारे में काफ़ी एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन पूछे जाए जाते हैं, मतलब पूछे गए भी हैं और आगे भी पूछे जाएंगे, ठीक है। The invention of the synthetic dye give a big blow to indigo industry and it gradually decline. तो अब क्या कहा गया है ना, फिर एक समय आया वहाँ पे मैन मेड डाई बन गई, ठीक है, इंसानों के द्वारा, केमिकल्स के द्वारा। उसकी वजह से जो जितने भी गरीब किसान हैं इनको थोड़ी सी राहत की सांस मिली, क्योंकि अब ये जो डाई थी ना मैन मेड, ये उससे काफ़ी सस्ती थी, ठीक है। तो अंग्रेज़ों को अब जो ये इंडिगो की करवाते थे ना खेती, इसमें नुकसान होने लग गया, तो अब इन्होंने उसकी इंडिगो की खेती करना छोड़ दिया, ठीक है, नील की खेती करवाना छोड़ दिया, क्योंकि जो केमिकल से बनी हुई थी वो काफ़ी सस्ती थी और काफ़ी अच्छी भी थी। और धीरे धीरे करके नील की खेती ख़त्म हो गई। The tea industry developed in Assam, Bengal, South India and the hill of Himachal Pradesh after 1850। 1850 के बाद ना जो असम बंगाल है, ठीक है, यहाँ पे किसकी खेती होती थी? चाय की। और हिमाचल की पहाड़ियों पे भी चाय की खेती होती थी। और जो साउथ इंडिया हो गया वहाँ पे किस चीज़ की होती थी खेती? कॉफ़ी की, ठीक है ना, वहाँ पे कॉफ़ी भरमार मात्रा में होती थी। Being foreign owned it was helped by government with grants of free land and other facility. अब जिन जगहों पे अंग्रेज़ ये खेती करवाते थे, चाय की, नील की हो गई, ठीक है, या फिर कॉफ़ी की हो गई, वहाँ की जो धरती थी उस पर कोई रेंट अंग्रेजी सरकार नहीं वसूलती थी कि भाई हम आपसे कोई नहीं, आप मस्त आराम से अपना ये बिज़नेस करते रहो, हमको एक पैसा नहीं चाहिए, आप पूरा पैसा कमाओ, ठीक है। इत, इतने भेदभाव करते थे, मतलब अपने लोगों के लिए सब कुछ और हमारे लिए कुछ भी नहीं।
और देखा जाए तो in the user of tea time almost become an import, important item of export. Coffee plantation developed during the period of South India. वही बात है कि कॉफ़ी का प्लांटेशन जो भी है, कॉफ़ी की खेती कहाँ पे डेवलप हुई थी, साउथ इंडिया के अंदर, जैसे कि मैं ऊपर बता ही दिया था यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे The Indian Planning Commission has calculated that the number of person engaged in processing and manufacturing fell from 10.3 million 1901 to 8.8 million in 1951. तो ये इसमें क्या कहा गया है ना कि देखो उस टाइम पे 1901 से 1951 के अंदर पॉपुलेशन में 40 प्रतिशत के इंक्रीज हुआ, लोग लोगों की मतलब जो 40 प्रतिशत जो जनता थी भारत की वो बढ़ गई। फिर भी उसको देखते हुए उसके बढ़ने के बाद भी जो प्रोसेसिंग और मैन्युफैक्चरिंग की जो जॉब्स थी जैसे कि कंपनियों में, फैक्ट्रियों में, वहाँ से लोग घटने लगे, ठीक है। मतलब एक करोड़ तीन लाख लोग से घट के कितना हो गया, अट्ठासी लाख पे आ गए। इतने लोगों ने नौकरी छोड़ दी थी बीच में। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वहाँ पे चीज़ें मॉडर्न नहीं थी, ठीक है, लोगों का शोषण होता था, घंटों घंटों काम करवाते थे और इतनी ज़्यादा आय नहीं देते थे, तो इस वास्ते लोग पीछे हटने लग गए। The government made no effort to protect, rehabilitate, reorganize and modernize these old indigenous industry, ठीक है। और गवर्नमेंट ने उन इंडस्ट्रियों को ऑर्गेनाइज करने के लिए, फिर से उठाने के लिए कुछ भी नहीं किया, ना वहाँ पे मॉडर्न मशीनों के उसमें कोई हेल्प करी। Moreover, even the modern industry have to develop without government help and often in opposition to British policy. जो इंडियन इंडस्ट्रीज़ थी, ठीक है, वो बिना गवर्नमेंट की हेल्प की चल रही थी, गवर्नमेंट उनका हेल्प करने को रेडी नहीं थी, ठीक है। गवर्नमेंट मैन्युफैक्चरर्स जो थे ना, ब्रिटिश जो बिजनेसमैन थे, वो इंडियन जो कंपनियां थी, जितनी भी इंडस्ट्री थी, उनको अपना दुश्मन मानती थी और ऊपर से गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर क्या डालती थी कि आप इनका साथ मत दो, बल्कि ऊपर से इनके ऊपर टैक्स ज़्यादा बढ़ा दो ताकि ये थम जाए या फिर स्लो डाउन हो जाए या फिर बर्बाद हो जाए या बंद हो जाए, ऐसी इनकी सोच थी। और ऊपर से गवर्नमेंट करती भी थी ऐसा, क्योंकि सीधी सी बात है, ब्रिटेन का प्रेशर था, वहीं से गवर्नमेंट चल रही थी, इतनी दूर बैठे, लाखों किलोमीटर दूर बैठे यहाँ पे राज कर रहे थे, सारी पॉलिसी वहाँ पे बनती और लागू होती इंडिया में आके, ठीक है। और क्या होता है ना, कोई भी देश है, अगर वहाँ पे किसी चीज़ की नई इंडस्ट्री लग रही है तो सरकार क्या करती है ना, जो बाहर से सेम सामान जो यहाँ पे लगने वाली इंडस्ट्री बनाएगी या बेचेगी, जो बाहर से जो सेम सामान आएगा यहाँ पे बन के, तो उस पर ज़्यादा टैक्स लगा देती है। क्यों? ताकि वो इंडिया में आके महंगा हो जाए, है ना। अगर वो महंगा होगा और हमारी कंपनी ने, जो यहाँ की कंपनी ने वही सामान जो बनाया होगा सस्ते रेट में, तो हमारा बिकेगा, उनका नहीं बिकेगा। इससे जो हमारी इंडस्ट्री की ग्रोथ है ना, वो बढ़ जाएगी, है ना। तो उस चीज़ के लिए बाहर की कंपनियों पे टैक्स लगाना पड़ता है। लेकिन अंग्रेज़ों ने ऐसा नहीं किया, उन्होंने यहाँ पे बिल्कुल ट्रेड फ्री कर दिया था कि भाई आप पे कोई टैक्स नहीं लगेगा, इंडिया में आके दबा के आप काम करते रहो, ठीक है। तो उन्होंने कोई हेल्प नहीं करी इंडियंस की। ऊपर से जब हमारा सामान वहाँ ब्रिटेन में जाता था उस पर कई गुना ज़्यादा टैक्स लगा दिया जाता और हमारी चीज़ इतनी महंगी हो जाती ना कि वहाँ के लोग हमारा कोई सामान खरीदने नहीं लगते थे, कोई भी सामान नहीं खरीदते, जिससे काफ़ी बड़ा लॉस होता है, ठीक है। और वही बात यहाँ पे कही है कि जो इंडियन इंडस्ट्री थी जो कि कौन से पीरियड में थी, इन्फेंसी के, मतलब कि जब जैसे कि बच्चा छोटा होता है माँ बाप उसकी प्रोटेक्शन करते हैं ना, जैसे ही बड़ा होएगा तो वो खुद की प्रोटेक्शन अपने आप कर लेगा, क्योंकि वो इंडिपेंडेंट हो जाता है, नौकरी करने लगता है, उसके पास इतनी इतनी इतना तो हो ही जाता है कि वो खुद का खुद की देखभाल कर सके। वही बात कही गई है, जब इंडियन इंडस्ट्री स्टार्टिंग फेज़ में थी तो उसकी देखभाल नहीं करी गई, कंपनी ने कोई उसको प्रोटेक्शन नहीं प्रोवाइड करी गई कि भाई ठीक है जब तक तू नहीं चलेगी तब तक हम बाहर की कंपनियों पे टैक्स लगा देते हैं और उनको रोक देंगे, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। वो तो कुछ टाइम के बाद में जब लोग सियाने होने लग गए ना, ज़्यादा समझदार होने लग गए, तब उन्होंने इंडियंस ने कंपनियों पे जो अंग्रेजी जो सरकार थी उनके ऊपर फोर्स डालना स्टार्ट किया कि भाई आप है ना ये सिस्टम बंद करो, ठीक है, ऐसे तो हम बर्बाद हो जाएंगे। और उस टाइम पे लोग इकट्ठा होना स्टार्ट हो गए थे, तो गवर्नमेंट को इनकी बात मानने लगी और थोड़ा बहुत बाहर की कंपनियों पे टैक्स लगाना पड़ा। लेकिन जब भी मौका मिलता ये भेदभाव कर ही देते थे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे 1920 के बीच में लोगों के प्रेशर में आके, ठीक है, नेशनलिस्ट एकीकरण की जो भावना थी, भारत देश प्रेम की भावना जो उस टाइम पे उठी हुई थी लोगों के अंदर, है ना, तो उस चीज़ को देखते हुए गवर्नमेंट प्रेशर में थी, तो भाई अगर इनकी बात नहीं मानेंगे लड़ाई कर खड़े होंगे और हमको भगा देंगे, इस वास्ते उनको टैक्स लगाना ही पड़ा था। अब बात करते हैं पॉवर्टी, गरीबी और फेमाइंस, गरीबी और किसके बारे में, जो भी अकाल पड़े थे उसके बारे में। Major characteristics of British rule in India and the net result of British economic policy was prevalence of extreme poverty among its people. The poverty of people found its culmination in a series of famine which ravaged all part in India in the second half of the 19th century. इसके अंदर क्या कहा गया है ना, जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी थी, ठीक है, ज़्यादा कर वसूलने की, परमानेंट सेटलमेंट हो गई हो, रायतवाड़ी हो गई हो, है ना, इनमें दबा के लोगों से टैक्स वसूलते थे, ठीक है, कर वसूलते थे। लोगों के पास थोड़ी सी फसल होती थी उसको भी नहीं छोड़ते कि भाई नहीं हमको तो टैक्स चाहिए, वो उनकी फसल उनके पास खाने तक का कुछ नहीं छोड़ते थे, अगली फसल के लिए तो दाने कहाँ से ही छोड़ेंगे। तो लोगों के पास खाने की कमी हुई, कभी कभी उनकी किस किस्मत बेचारों की इतनी कमी ख़राब हो जाती, कभी अकाल पड़ जाता तो कभी बाढ़ आ जाती है ना, सूखा पड़ जाता है या फिर बाढ़ आ जाती। लेकिन गवर्नमेंट तो फिर भी नहीं मानती कि हमको तो फिर भी टैक्स चाहिए, जो पहले का बचा होता वो भी ले जाती। तो जिस वजह से काफ़ी अकाल पड़े, काफ़ी लोगों की मृत्यु हुई, काफ़ी लोग मारे गए। ऐसा पहला अकाल पड़ा था, पहला ही फेमाइन पड़ा था कहाँ पे, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश के अंदर साठ से इकसठ के बीच में, अठारह सौ साठ से इकसठ के बीच में, जिसमें दो लाख लोगों की ज़िंदगी चली गई। फिर पैंसठ से छियासठ के बीच में आया, वहाँ पे कहाँ कहाँ पे आया, उड़ीसा, बंगाल, बिहार, मद्रास, ठीक है, उड़ीसा, बिहार, बंगाल और मद्रास के अंदर आया। लगभग बीस लाख लोग मारे गए इसमें, जिसमें से केवल दस लाख तो कहाँ से चले गए, उड़ीसा से ही चले गए। More than forty lakh people died in famine of eighteen sixty eight to seventy. अट्ठारह सौ अड़सठ से सत्तर के बीच में जो अकाल पड़ा था उसके अंदर चौदह लाख मारे गए। कहाँ कहाँ से मारे गए, यूपी से, वेस्टर्न यूपी, ठीक है, बॉम्बे और Punjab. Many states of Rajputana, Rajputs की काफ़ी जो स्टेट थी वहाँ पे भी काफ़ी इफेक्ट पड़ा, लाइक जो सेंट्रल इंडिया हो गया है ना, राजस्थान साइड में हो या फिर मध्य प्रदेश साइड का जो जितना भी एरिया था वहाँ पे, वहाँ की जो एक तिहाई या एक चौथाई पॉपुलेशन है ना, one fourth population to one third population, उसको काफ़ी नुकसान हुआ। और सबसे गंदा कहा जाता है जो फेमाइन पड़ा था, जो अकाल पड़ा था इंडियन हिस्ट्री हिस्ट्री के अंदर, वो अठारह सौ छिहत्तर और अठहत्तर के बीच में पड़ा था। मद्रास, मैसूर, हैदराबाद, महाराष्ट्र, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, ठीक है, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, पंजाब, यहाँ पे आठ लाख लोग कितने जान चली गई। और मद्रास से तो पैंतीस लाख पैंतीस लाख लोग मद्रास से मारे गए थे। देखो मैंने पिछली थोड़ी देर पहले ही कहा था कि भाई छः एग्रीकल्चर कॉलेज बनाए गए थे, है ना, जिनमें से एक भी बंगाल, बिहार बिहार के अंदर कहीं पे भी नहीं था, जबकि वहाँ पे एक कॉलेज की तो एटलीस्ट ज़रूरत थी। यहाँ पे दे सकते हो आप वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, यहाँ पे भी वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, मतलब हर दो चार पाँच साल के बाद में उत्तर प्रदेश के अंदर लोगों की जान जा रही थी, अकाल पड़ रहा था, क्योंकि वहाँ की धरती इतनी उपजाऊ रही नहीं थी और ना ही लोगों के पास इतनी एजुकेशन थी कि उसको रिवाइव कर सके। Mysore lost nearly twenty percent of its population. Uttar Pradesh over twelve lakh, बारह लाख लोग उत्तर प्रदेश के मारे गए और पिछले उसमें बीस बीस परसेंट पॉपुलेशन मैसूर की ख़त्म हो गई। अब सूखे की बात करें तो उसमें उसकी वजह से भी काफ़ी अकाल पड़े, ठीक है। अठारह सौ छियानवे से सतानवे के अंदर साढ़े नौ करोड़ लोग, जिनमें से पैंसठ लाख पैंतालीस लाख तो मारे गए। अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ के बीच में फिर आया, ठीक है।
फिर अकाल सूखा पड़ा, उसकी वजह से कितने करीबन 25 लोग लाख लोग मारे गए। इन जितनी भी मौत हुई ना, ये सारी इनमें से यूँ मान लो कि आप करीबन करीबन 75% डेथ को बचा सकते थे, लोगों को बचा सकते थे अगर गवर्नमेंट चाहती तो, ठीक है। गवर्नमेंट के पास इतना पैसा था, खाने को सब कुछ था, अगर वो यहाँ से उठा के अपने देश में ना लेके जाते ना, ये लालची लोग अगर यहाँ पे कुछ छोड़ देते लोगों को खाने के लिए, बच्चों के लिए, तो इतने लोग नहीं मरने के थे। इंडिया इतना रिसोर्सफुल था ना, इंडिया के पास इतने रिसोर्सेज थे, यहाँ की धरती इतनी अच्छी थी, अगर यहाँ पे तरीके से काम किया जाता तो वो सोच नहीं सकते थे कि कितना यहाँ पे मतलब कितना यहाँ पे प्रॉफिट था, ठीक है, कितनी यहाँ की जो संपत्ति है या प्रॉस्पेरिटी वो कितनी ज़्यादा हो सकती थी। लेकिन नहीं, उनको तो बस एकदम में सब कुछ चाहिए था, पैसा नहीं लगाना था, बिना पैसा लगाए जितना हो सकता था निकालने का था, ऐसे लोग थे। The quantity of food available to India divide by 29% in 30 years, ठीक है, जो खाने की जो क्वांटिटी थी और मतलब जितना खाना था इधर इंडिया के अंदर वो 29% की उसमें कमी आ गई 30 साल के अंदर, 1911 से 41 के बीच में, ठीक है। और जो इंडिया के जो लोग थे भूखमरी के शिकार होने लग गए, काफ़ी बीमारियां आने लग गई, जिस वजह से उनकी जो उम्र है वो ज़्यादा लंबे समय तक जी नहीं पाते थे, है ना। और लगभग एक आदमी की औसतन उम्र, एक इंसान की औसतन उम्र इंडिया के अंदर 32 ईयर्स, 32 साल थी एवरेज लाइफ स्पैन 1930 के अंदर। और जबकि बात करें अमेरिका और यूरोपियन ब्रिटेन की, वहाँ पे एक आदमी कितना साल जीतता था? 60 साल। क्यों? सिर्फ और सिर्फ इंडिया की बदौलत। यहाँ से सब कुछ लेके जाते, वहीं पे खिलाते थे। India's economic backwardness and poverty was not due to niggardliness of nature, they were man made. ठीक है, जो इंडिया की जो बैकवर्डनेस है, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस, जो भी मंदी के कारण रहे हैं, जितनी भी गरीबी के कारण, जितने भी अकाल के कारण, वो क्यों रहे हैं? वो नेचुरल नहीं थे, ठीक है, कि भाई फ्लड आ गई या ज़्यादातर जो है अंग्रेज़ों की कमी के कारण रहे, उन्हीं के दिए हुए थे। The natural resource of India were abundant and capable of yielding if properly utilized a high degree of prosperity to the people. वही बात की गई, इंडिया के अंदर रिसोर्सेज की कमी नहीं थी, है ना। अगर तरीके से रखते तो बहुत ज़्यादा धरती यहाँ की उपजाऊ थी, तो माला माल हो जाते सभी, किसी भी तरह की कोई कमी नहीं रहती, इतने लोग नहीं मरते, लोग टैक्स भी अपना टाइम से पे कर सकते थे अगर थोड़ा सा ध्यान अच्छे से उनके ऊपर दिया जाता था। But as a result of foreign rules and exploitation and backward agrarian and industrial economic structure, In fact, a total outcome of historical and social development India presented a paradox of poor people living in a country in a rich country. मतलब जितना भी ये अंग्रेज़ों के कारण है ना, यहाँ के लोग काफ़ी गरीब होते गए। ऐसे देखा जाए तो इंडिया की जो धरती वो काफ़ी उपजाऊ थी, यहाँ पे रिसोर्सेज की भी कमी नहीं थी, ठीक है। उस चीज़ के अंदर देखें तो इंडिया काफ़ी रिच था, और अंग्रेज़ों की वजह से जो हालत लोगों की हुई थी, जो जितनी गरीबी में वो चले गए थे, वैसे देखा जाए तो इससे गरीब देश भी कोई नहीं था। तो कहा जाए तो ये एक मतलब एक अमीर देश के अंदर गरीब लोगों की धरती बन के इंडिया रह गया उस टाइम पे। और वही बात कही गई है इन दो लाइनों के अंदर कि भाई सीधी सी बात है, जो इंडिया की इकनॉमी है और जो यहाँ का जो पैसा था वो किसके नीड्स के हिसाब से चलता था, यहाँ के रूल, यहाँ पे जितना भी एडमिनिस्ट्रेशन किस किन के हिसाब से चलता था, वो चलता था ब्रिटेन के हिसाब से, वहाँ की इकोनॉमी के हिसाब से। The result was the stagnation of India's agriculture industry, exploitation of peasant, zamindar, landlord. मतलब सब ने मिल के जो गरीब किसान थे, है ना, उनकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। और सब कारण मतलब जो अंग्रेज़ रहे हैं, ठीक है, उन्होंने गरीबों को भी ठगा है, ठीक है, ज़मींदार को भी ठगा है, जितने भी यहाँ पे प्रिंस थे पहले, जितने राजा थे जो अच्छे से काम कर रहे थे उस टाइम पे, उनको भी ठगा है। और इन्होंने बहुत बुरी तरह से यहाँ पे गरीबी, बीमारी, ठीक है, भूखमरी, ये फैलाने के कारण कौन रहे हैं, अंग्रेज़ रहे हैं। तो ये था हमारा चैप्टर 9, इसी के साथ ही यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। ये वीडियो दो पार्ट के अंदर आई है, ठीक है, वन एक पार्ट में पहले कवर कर चुका हूँ, किसी ने नहीं देखा हो तो प्लीज़ जाके देखो। यहाँ पे हमारे नौ नाइन चैप्टर्स कंप्लीट होते हैं, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाके आप सारे चैप्टर स्टार्टिंग से कर सकते हैं अगर किसी ने ना किया हो, और अगर किसी ने कर लिया तो प्लीज़ बार बार रिवीजन अपनी करते रहो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ कीजिएगा। कोई भी सुझाव हो, कोई भी गलती लगे तो कमेंट सेक्शन में मेरे को ज़रूर बताइएगा, ताकि नेक्स्ट टाइम पे उसको ठीक किया जा सके, ठीक है। Thank you, have a nice day.